हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। इनका नाम है बर्नी सैंडर्स और ये यूएस सेनेट में वन ऑफ द लॉन्गेस्ट और most respected member of parliament हैं। जैसा कि हम सभी को पता है कि बेंजामिन Netanyahu के पॉलिसी के खिलाफ यूएस में और बहुत हद तक इसराइल में भी अलग अलग जगह पे प्रोटेस्ट चल रहे हैं। मेजरली यूएस के यूनिवर्सिटीज में प्रोटेस्ट चल रहे हैं जहां पे बेंजामिन Netanyahu के ओवर एग्रेसिव पॉलिसी को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। इन्हीं सब चीजों को देखते हुए बर्नी सैंडर्स ने कहा कि अगर कोई बेंजामिन Netanyahu को अपोज करता है या उसके आइडिया को चैलेंज करता है तो इसका ये मतलब नहीं होता है कि वो एंटी सेमेटिक है। आखिर में बर्नी सैंडर्स को ऐसा क्यों कहना पड़ा, इस वीडियो में हम जानेंगे। मगर इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। एक चीज का ध्यान रखा जाए, और ये चीज पहले भी होता था और आज भी होता है, अगर कोई भी लीडर अपने देश में अनपॉपुलर होता है तो वो कोई ना कोई रास्ता ढूंढता है कि किस तरीके से वो अपने अनपॉपुलैरिटी को दोबारा से पॉपुलैरिटी में कन्वर्ट कर पाए। इसी दौरान क्या होता है कि नेशनलिज्म हो गया, चाहे रिलीजियस मुद्दे को उठाया जाता है। सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस को जो हमास ने किया था वो गलत था, लेकिन उसके पहले अगर आप देखेंगे तो बेंजामिन Netanyahu के बारे में या इनके खिलाफ इसराइल में बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट हो रहे थे, जहां पे एक जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट वजह था वो ये था कि इसराइल के सुप्रीम कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट सरकार ही करते हैं, और अगर किसी भी तरीके से इसराइल के सुप्रीम कोर्ट का फैसला सरकार के खिलाफ होता तो वो फैसला ऑटोमेटिकली नल एंड वॉइड हो जाता। तो कहने का मतलब है कि जो अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस था वो सरकार करते हैं, तो इससे जो जुडिशरी का पावर होता है या ट्रांसपेरेंसी होता है तो वो खत्म हो जाता है। तो इस स्पेसिफिक चीज को लेके पूरे इसराइल में बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट हो रहे थे और वैसे लोग भी प्रोटेस्ट कर रहे थे जो किसी टाइम पे काफी क्लोज हुआ करते थे बेंजामिन Netanyahu का। अब जिस तरीके से इजरायली डिफेंस फोर्सेस gaza में अटैक कर रहे हैं, ये कहीं से भी कोई इसको जस्टिफाई नहीं कर सकता है। जब हम कहते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ यूएस या कहते हैं गवर्नमेंट ऑफ इसराइल, तो हमें लगता है कि वो जो डिसीजन लिया गया, वो जो फैसला लिया गया, वो एक कलेक्टिव फैसला था। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि गवर्नमेंट के विचार अलग होते हैं और वहां के जो लोग होते हैं उनके विचार अलग होते हैं। गवर्नमेंट अपने फैसले को लेने या करने के पहले बहुत सारे चीज़ों को वो देखता है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो यूएस में भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं अपने सरकार के खिलाफ में, और यूएस में प्रोटेस्ट कर रहे हैं बेंजामिन Netanyahu और इनके एक्शन को लेके। तो जिस तरीके से यूनिवर्सिटीज वगैरह में प्रोटेस्ट होने शुरू हुए हैं, वो एक सिंपल सा प्रोटेस्ट है जहां पे ऑलमोस्ट सभी रिलीजन के लोग इकट्ठा हो रहे हैं और कह रहे हैं कि हमास तक तो अटैक जायज था, लेकिन जो कॉमन सिविलियंस को आप टारगेट कर रहे हैं वो जायज नहीं है। तो वो एक सिंपल सा प्रोटेस्ट को बेंजामिन Netanyahu हर बार एंटीसेमिटिज्म कह रहे हैं। कहने का मतलब है कि जो प्रोटेस्ट हो रहा है उसको एक रिलीजियस कलर दे रहे हैं और बहुत ही भारी भड़कम शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है। और एक सिंपल प्रोटेस्ट को वो नाजी जर्मनी के द्वारा जो ज्यूइश के ऊपर टारगेटेड तरीके से जो इनका किलिंग किया गया था, ये उससे कंपेयर कर रहे हैं। अगर आप बहुत ही न्यूट्रल तरीके से रह के अगर आप देखते हैं तो जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर या उस आसपास टाइम पीरियड में जो हुआ था उसका अभी आज के डेट में कोई महत्व नहीं रह जाता है। और वैसे हिस्ट्री में बहुत सारे इंसिडेंट्स हुए हैं जहां पे बहुतों के साथ गलत हुआ है। और उसके बाद जैसे ही 7 अक्टूबर को हमास अटैक करता है इसराइल पे, बेंजामिन Netanyahu 2 से 3 दिन के अंदर ही डिक्लेयर कर देते हैं कि इसराइल वॉर में है। तो इसके बाद क्या होता है कि जो भी प्रोटेस्ट बेंजामिन Netanyahu के खिलाफ हो रहे थे वो पूरा प्रोटेस्ट का जो एक रूपरेखा था वो कंप्लीटली बदल जाता है। सो, वैसे तो यूएसए बढ़ चढ़कर ये क्लेम करता है कि उसके देश में फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, लेकिन बहुत बार ऐसा देखा गया है कि जब यूएस गवर्नमेंट के एक्शन के खिलाफ प्रोटेस्ट होता है तो उस प्रोटेस्ट को वो किसी भी तरीके से कोशिश करते हैं कि वो जस्टिफाई नहीं है। अब एक चीज जो बहुत ही हमें न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से रह के देखना है और सोचना है वो ये है कि अगर कहीं पे भी प्रोटेस्ट होता है तो वहां के लोग अपने सरकार से काफी खफा होते हैं, तो इसलिए वहां का जो एटमॉस्फेयर होता है वो ऑलरेडी एक टेंस्ड एटमॉस्फेयर होता है। और उसके बाद अगर वो प्रोटेस्ट बहुत दिनों तक लंबा चलता है तो चांसेस काफी हाई हो जाते हैं कि वहां पे वायलेंस होने के जो पॉसिबिलिटी है वो भी बढ़ जाते हैं। और उसके बाद कहीं ना कहीं बेंजामिन Netanyahu anti-Semitism word का इस्तेमाल बार बार कर रहे हैं, तो बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जो ज्यूइश रिलीजन को फॉलो करते होंगे, वो भले बेंजामिन Netanyahu के आइडियोलॉजी से या उनके आइडियोलॉजी को नहीं मानते होंगे, फिर भी उनके ऊपर अटैक्स या उनके ऊपर डिस्क्रिमिनेटरी भाव होते होंगे, जो कि ऑलमोस्ट एक बहुत ही कॉमन फिनोमिना है जो कि ऑलमोस्ट हर जगह होता है। तो इन्हीं सब चीजों को देखते हुए बर्नी सैंडर्स काफी खफा होते हैं बेंजामिन Netanyahu से, और वो कहते हैं कि जो बेंजामिन Netanyahu बढ़ चढ़कर ये कह रहे हैं कि यूएस के कॉलेजेस में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वो कहीं से भी एंटी सेमेटिक प्रोटेस्ट नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ प्रोटेस्ट इसलिए है क्योंकि जिस तरीके से एक्शन लिया जा रहा है या ऑर्डर दिया जा रहा है बेंजामिन Netanyahu के द्वारा वो कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं है। वहीं पे बहुत सारे जो कॉमन सिविलियंस है, स्टूडेंट्स है, टीचर्स हैं और बहुत सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी हैं, वो ये कह रहे हैं यूएस गवर्नमेंट से कि आप इसराइल को फंड ना दो, आप किसी भी तरीके से उनको मिलिट्री सपोर्ट ना दो, क्योंकि अगर इसराइल को यूएस फंड या मिलिट्री सपोर्ट नहीं करेगा तो गारंटेड है कि ये गजा में जो अटैक किया जा रहा है इसको 24 घंटे में रोका जा सके। और बात ये सिर्फ गजा या पैलेस्टीन का नहीं है, अगर आप बिहेवियर देखेंगे यूएस का तो आपको साफ मालूम पड़ेगा, एक तरफ तो यूएस इसराइल के द्वारा जो ऑलमोस्ट एट्रोसिटीज किया जा रहा है इसको ये जस्टिफाई कर रहा, वहीं अगर आप यूक्रेन और रशिया वॉर की अगर आप बात करें तो वहां पे यूक्रेन को सही मान के रशिया को एक गलत तरीके से दिखाया जा रहा। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे कौन सही है कौन गलत है ये मुद्दे की बात नहीं है। मुद्दे की बात यह है कि जो भी ग्लोबल सुपर पावर हैं ये अपने एजेंडा को रन करते हैं और किसी भी तरीके से ये कोशिश करते हैं कि आस पड़ोस में अपने ही लीडर्स को रखे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। इसी पोस्ट में बर्नी सैंडर्स आगे बढ़ते हुए कहते हैं कि ये किसी भी तरीके से हमास को सपोर्ट करना या ज्यूइश को अपोज करने का प्रोटेस्ट नहीं चल रहा है। ऑलमोस्ट जो इसराइल डिफेंस फोर्सेस के द्वारा अटैक किया गया है उसमें 34,000 से भी अधिक जो कॉमन पैलेस्टीनियंस है उनकी जान गई और इसमें से भी 70% जो लोग हैं वो बच्चे और वुमेन हैं। और उसके बाद कुछ 1 लाख के आसपास आदमी को या लोगों को काफी ह्यूज कैजुअलिटीज हुआ है। तो कहने का मतलब है कि अगर यही काम इसराइल ना करके अगर कोई और कर कोई और कर रहा होता तो यूएस इस तरीके से दिखाता जैसे कि उस देश में बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट का वायलेशंस हो रहा। इमेजिन करें कि अगर इसका 10% भी अगर रशिया क्या होता यूक्रेन में तो किस तरीके से यूएस बढ़ चढ़कर इसको एक प्रोपेगेंडा मशीन की तरह दिन रात अखबारों में चलाता और उसका इस्तेमाल करता। और उसके बाद अगर गजा में अगर बेसिक ह्यूमन नीड्स नहीं पहुंचेगा तो वहां के जो लोग हैं वो भुखमरी से भी मर जाएंगे। इन सारे पॉइंट्स को बर्नी सैंडर्स ने बहुत ही अच्छे तरीके से उठाया और उसको एड्रेस किया। और ये भी बताया गया कि जिस तरीके से बेंजामिन Netanyahu अपने पॉलिसी या अपने एक्शन को कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं बहुत एक्सट्रीम एक्शन है और जिसके कारण क्या है कि जाने अनजाने में जो कॉमन सिविलियंस है या जो कॉमन ज्यूइश है ऑल अक्रॉस the world, उनके खिलाफ हेट्रेड पैदा हो जाएगा। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें और बर्नी सैंडर्स के स्टेटमेंट को अगर हम अच्छे से एनालाइज करते हैं तो एक चीज तो हमें मालूम पड़ता है कि ये इतिहास में पहले भी हुआ था और ये आज भी हो रहा और पॉसिबली आगे भी होता रहेगा। जब कोई एक लीडर अनपॉपुलर होता है तो वो किसी भी तरीके से नेशनलिज्म का जो मुद्दा है उसको उठाने की कोशिश करता है और कोशिश करता है कि उसमें रिलीजन का भी एंगल को डाला जाए। अगर ऐसा कोई भी इंसिडेंट भारत में होता है तो हमें सोच समझ के उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.